आज हम सीसी बोर्ड का जो टूटा हुआ कनेक्टर वो चेंज करेंगे। सबसे पहले इसके ऊपर फ्लक्स जो मान लगाएँगे। अब हम आयरन को 400 डिग्री पर हीट करेंगे और उस पर थोड़ा सा सोल्डर लगा कर इस जैक को रिमूव करेंगे। इससे जैक बड़ी आसानी से रिमूव हो जाता है और बाकी का बोर्ड हमारा हीट वगैरह नहीं होता। हमने धीरे धीरे आयरन को चलाना है, ज़्यादा हमने ज़बरदस्ती नहीं करनी वरना हमारे जो नीचे के ट्रैक है वो निकल जाएँगे और हमें दिक्कत होगी बाद में जैक लगाने में और ट्रैक बनाने में। इसलिए धीरे धीरे और इसे आहिस्ते से ऐसे हमने निकालना है। देख सकते हैं हमारा जैक जो मेल्ट होकर निकल चुका है और हमारा कोई भी ट्रैक मिस नहीं हुआ है। अब इसे हम क्लीन करेंगे थोड़ा सा। अब हम जो हमारी सोल्डरिंग पिक है उसे की मदद से इस पर जो सोल्डर लगा इसे रिमूव कर लेंगे ताकि हम इस पर लो टेम्परेचर वाला पीपीडी लगा सके, जिससे हमारा जैक अच्छे लग जाएगा और उसे मेल्ट होने के चांस कम हो गए। अच्छे से हमने बोर्ड को क्लीन करना है। अब हमने इसे जो हमारा पीसीबी क्लीनर आता है उससे क्लीन करना है और इस पर फ्लक्स लगाकर पीपीडी लगाना है। अच्छे से क्लीन करना है ताकि हमारे जो पीपीडी के सोल्डरिंग है वो अच्छे से हो गए। इस पर फ्लक्स लगाएंगे इसके ऊपर। ये हम एम टेक एम टेक कंपनी का फ्लक्स यूज़ करते हैं, ये बहुत बढ़िया आता है और इसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है। इस पर अब हम पीपीडी लगाएंगे। पीपीडी हम री लाइफ कंपनी का एक सौ तिरासी टेम्परेचर वाला यूज़ करते हैं, जिससे इसके पॉइंट बड़े अच्छे सोल्डर होते हैं और हमें हीट वगैरह भी ज़्यादा नहीं रखनी पड़ती और प्लास्टिक के जैक मेल्ट वगैरह भी नहीं होते। अब आयरन की मदद से हमने पीपीडी को ट्रैक पे फैला देना है, जिससे हमारे ट्रैक एकदम ऊपर ऊपर से दिखाई देने पड़ जाए। जब हम, हम इस पर नया जैक रखेंगे तो ये हमारे ट्रैक ऊपर होंगे तो अच्छे से सोल्डर होंगे। सारे पॉइंटों पे हमने जो सोल्डर फैलाना है, कोई भी पिन हमने देखना है मिस नहीं होनी चाहिए, वरना हमारा वहाँ से सप्लाई कट जाएगा। देख सकते हैं हमारा जो सोल्डर है अच्छे से फैल चुका है बोर्ड पे। अब हम इस पर नया जैक रखेंगे और उसे एसएमडी की मदद से लगाएंगे। एसएमडी की हीट हमने 240 रखनी है, ईयर हमारी थ्री पर होगी। पहले जैक को हमने अच्छे से अलाइन करना है, इसकी जो पिन है वो एकदम सीधे में रखनी है ताकि हमारा जो सोल्डर अच्छे से हो, कोई भी हमारे पिन शॉर्ट वगैरह ना हो। अब हम एसएमडी के ऊपर इसके घुमाएंगे। जो हमारी एसएमडी है इसे हमने एक पॉइंट पे नहीं रखना है, वरना हमारा एक पॉइंट पे रखेंगे तो हमारा एक साइड से जैक जल जाएगा। अच्छे से इसके ऊपर हमने घुमाना है और हमारा जो जैक है अपने आप ही ये मेल्ट होकर नीचे बैठ जाएगा। देख सकते हैं हमारा जो जैक है वो आसानी से लग चुका है। अब हम इसे क्लीन वगैरह करेंगे, अच्छे से प्रॉपर हीट करके लगा है हमारे सारे पॉइंट हमें देखना है, सारे मेल्ट हो चुके हैं। अब अच्छे से क्लीन करेंगे इसे ताकि इस पर जब हम नया जैक लगाएं तो फ्लक्स के कारण कोई भी दिक्कत वगैरह ना आए। आप देख सकते हैं हमारा जैक लग चुका है और हमारे जितने पॉइंट अच्छे से सोल्डर हो चुके हैं, कोई भी पॉइंट हमारा रह नहीं रहा। इस तरह हम इसका जो जैक आसानी से चेंज कर सकते हैं।